हेलो दोस्तों वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल दाइभी क्लासेस और आपके हमार यूट्यूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है आज की जी वीडियो है इस वीडियो में लोग आज बात करेंगे मैंसुरेशन का थेक है मैंसुरेशन बहुत इंप्धियू चैप्टर होता है यह क्लास्च से शुरू होगा सभा से यह इट नाइन और टैन तक जायेगा इसको अगर आप लोग दिखते हो तो फिर क्लास से में इसी पर थोड़ा सा एडवांस मिलेगा नाइन उस पर थोड़ा पूरा बेसिक से देखेंगे और आज हम लोग जो चैप्टर देख रहे हैं वो चैप्टर नुबर टैन है जिसमें एक साइट 10.1 स्टार्ट किये हैं क्लास 6 के लिए है आप लोग से बस एक ही रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए सस्क्राइब करिए आए द लोग दूसरे वर्ड में समसकते हैं Sum of all side उसकी total boundary कितनी है उसकी boundary का total length कितना है यह अगर हम लोग निकाल लें तो हमारे इसके perimeter हो जाएगी तो जो भी figure आपको दिखें उसके जितने भी sides दिखें सबको add कर दिजिए सबको add कर दिजिए वही आपका perimeter होगा आईए शुरू क करते हैं question where A से A में देखिए A का figure यह है इसमें क्या है perimeter एक formula type का आप लेख लीजिए perimeter equal to sum of all side sum of all side कर लीजिए और पिर यहाँ पर क्या क्या side दिया हुआ है तो 4 प्लस 2 प्लस 1 प्लस 5 दिख रहा है तो 5, 15, 12, 12, 12 cm क्या होगा इसका perimeter होगा B वाला, B वाला figure यह है इसमें भी sum of all side करेंगे तो इसमें क्या क्या side दिख रहे है formula आप लिख लिए ना perimeter इसमें क्या क्या दिख रहा हुआ 23 प्लस 35 प्लस 40 प्लस 35 35 प्लस 35 70 70 प्लस 40 सच्चार 11, 11, 12, 13, 13 cm ठीक है C वाले प्लस 15 प्लस 15 प्लस 15 प्लस 15 प्लस 15 15 पंदर चोके साथ 60 cm ठीक है D की बारे में बात करते हैं D में क्या है इसका perimeter कितना होगा आपको सिर्फ यह वाले formula हर question में लिखने है और फिर उसके बाद सारे question सारा step सेम रहेगा D वाले का आपको कुछ फिवर दिख रहा होगा देखें यह D वाले का फिवर है इसमें क्या है कितना 4 लिखा हुआ है तो 1, 2, 3, 4 और 5 तो 1, 2, 3, 4 और 5 लिखा हुआ है 5, 4, 20, 20 cm ठीक है फिर इसी में थोड़ा सा hard यह स्वास्तिक का फिवर है F वाला इसका कैसे होगा इसमें कुछ ने करना है जो भी side दिख रहे है उसको add कर लिजिए एक और तरीका में बताता हूँ यह जो आपको यह side दिख रहा है सेम इसी तरीके के side हर figure में है यह ऐसे वाले है हर figure में यही side है ठीक है तो अगर आप एक figure को पकड़ लेते हो और 4 से multiply करते हो तब भी आपका काम हो जाएगा या पूरा आप कर लो कोई दिखत नहीं है पर आप smart way से आप ऐसे भी कर सकते हो तो मैं smart way का यूट कर रहा हूँ 4 और इतना है सबको add कर लिए 3 प्लस 4 प्लस 1 प्लस 3 प्लस 2 ठीक है 3,4,1,3,2 इतना मैंने लिख दिया 4 इंटू 3,3,6,4,10 और 3,3,3,4,52 ठीक है f के बाद हम लोग e पर आते हैं अब क्या होगा e कर देखते है e में कैसे होगा e में भी दिख रहा होगा आपको इसका parameter क्या होगा इसका parameter क्या होगा इसका parameter होगा 1 प्लस 4 प्लस 0.5 प्लस 2.5 प्लस 2.5 प्लस 0.5 प्लस 4 इतना है इसी को add करना है इसको अगर add कर लेंगे तो answer आ जाएगा ठीक ये दोनों मिलके एक एक और एक दो दो चार चार आट दो दस दस पांच पंद्रव दस पंद्रव जो होगा इसका answer होगा ठीक है हो सकता है मेरा math थोड़ा सा कमजूर है आप लोग हो सकता है एडिसन एवार चेक कर लेना मेरे पे इतना बहरोसा का निकजूरत नहीं है इवार आप लोग भी अपना check करते रहना कि हो सकता है किसी point को मैं छोड़ दिया हूँ इसके वैसे answer लगा रहा हो तो इसको भी आपको ठेक्टेंगुलर बॉक्सा है 120ध रेक्टेंगलर बॉक्स रेक्टेंगुलर बॉक्सा है जिसके। साइट MARK?. 40 और 10 तु बढ़ा हुद आब 40 होगा च्छटा वाला 10 होगा ये भी 40 होगा ये बीटेंघल उन्होगा क्योस्किछी साइट केος इसको टेप से ओलेंद करना है वाट इस लेंट आप टेप का लैंद क्या होगा तो इसमें पैरिमिटर ही निकालिये parameter होगा 40 plus 10 plus 40 plus 10 कितना होगा 80,200 100 cm या 100 cm का हम लोग क्या लिख सकते हैं 1 meter क्या लिख सकते हैं 1 meter भी हम लोग लिख सकते हैं आगे बढ़ते हैं next question की तरफ या question में 3 दिख रहा होगा और table top आपके घहर में table होगा उसका size, उस shape देख लिए कैसा है उसका shape कुछ ऐसा दिख रहा होगा ठीक है table top measure 2 meter 25 cm 2 meter 25 cm by 1 meter 50 cm 1 meter 50 cm तो मैंने बता है कि यह table होगा rectangular shape का होगा तो जो चीज उपर होगा वह चीज यहां भी होगा तो 2 meter 25 cm और 1 meter 50 cm ठीक है, ऐसे होगा तो हमको क्या बताना है what is the perimeter क्या बताना है perimeter बताना है तो perimeter का मैंने formula भी उपर बताया है आपको perimeter का formula क्या होता है sum of all side ठीक है मेरे साथ साथ आप लोग भी बोलता रहा है उससे आपको लोग को confidence बढ़ेगा और question गलत नहीं होंगे ठीक है, इसको आपको लोग लिखते है क्या होगा इसके sides कौन कौन से है 2 meter 25 centimeter plus 1 meter 50 centimeter plus 2 meter 25 centimeter plus 1 meter 50 centimeter यह है, इनको add करेंगे हम लोग 2, 1, 3 plus 2, 5 plus 1, 6 6 हाँ यार, पहले हम लोगो centimeter add करना चाहिए, थोड़ा साथ विष्टेक हो गया यह देखें, 50 plus 50, 100 और 25 plus 25, 125 तो हो जाएगा 125 centimeter और यह होगा 6 meter यह centimeter है, वो 100 से जादा नहीं होता है तो यह जो क्या होगा इस पर करी जाएगा यह 7 meter 25 centimeter होगा अगर आपको इस तरीके से confusion लग रहा है तो कोई दिक्कत नहीं आप ऐसे भी add कर सकते हो meter centimeter कर लो दो, एक, दो, एक, पचीस, पचास, पचीस, पचास ऐसे करके भी add कर लोगे तो आपके यह ही आएंगे पहले में 5, 2, 1 carry और यहां पर आएगा 7 तो 7 meter 25 centimeter यह क्या होगा आपका अच्छा रुको दिखते हैं थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा है मेरे क्या थोड़ा सा मिस्टेक है मैंने पहले में तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान देना यहां पर आएगा 5, 0 आजाएगा 7 meter 50 centimeter जो होगा क्या होगा इसका सही answer आएगा यह इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं एक दूसरे word में भी लिख सकते हैं 7.5 meter क्या लिख सकते हैं 7.5 meter भी इसको लिखा जा सकता है ठीक है आएए question पर 4 के तब देखते हैं माप करेगा mistake होगा मेरे से centimeter तो उपर 32 है तो इनीचे भी 32 होगा यहाँ 21 होगा तो इसकी भी perimeter निकलेगी ठीक है तो perimeter formula क्या होगा sum of all side sum of all side क्या आएगा 32 plus 21 plus 32 plus 21 add करेंगे क्या आएगा 106 कितना आएगा 106 centimeter इसका answer आएगा next और rectangular piece of land यह भी rectangular piece of land है एक rectangle मैंने 0.5 kilometer ठीक है तो वह 0.5 तो यह भी 0.5 होगा यह 0.7 तो यह भी 0.7 ही होगा ठीक है each side to be fence with four row of wire इसको चारोबल से घेड़ना है और चार line बनाने है wire के wire के चार line बनाने मतलब इसका perimeter जो आएगा उसको force से multiply कर देंगे perimeter में एक बार घुमेगा फिर दूसरी बार घुमाएंगे तीसरी बार घुमाएंगे चौतरी बार घुमाएंगे तब 4 रो यहाँ पर बनेगा what is the length of wire wire का length बताना है तो पहले हम लोंको perimeter निकाना पड़ेगा 0.7 add करेंगे यह मिलके 1 और यह मिलके 1.4 क्याएगा 2.4 km कब एक बार होगा हमको कितने बार निकालना है मैंने भी बताया तर 4 रो बताना है required length of wire in 4 row is 2.4 into 4 इसको multiply करेंगे तो आएगा 9.6 km क्या जाएगा 9.6 km इसका answer आएगा आगे बढ़ते हैं कोशन में 6 की तरफ देख रहे हैं कोशन में 6 क्या है find the perimeter of each shape यहाँ पर इसको shape के बारे बताया गया है उसका हमको perimeter निकालना है पहला हमारा triangle का shape है यह मैं triangle का shape बना रहा ठीक है यहाँ बोला है कि इसके size जो है वो है 3 4 और 5 cm ठीक है इसका हमको perimeter बताना है perimeter का formula always same होता है sum of all side sum of all side क्या होगा 3 plus 4 plus 5 पांचा नो तिन 12 cm कितना आएगा 12 cm इसका answer आएगा दूसरा भी है एक equilateral triangle है अब यहाँ पर एक निया वर्ड आपको सुनने को दिख रहा है equilateral triangle equilateral triangle क्या होता है जिसके सभी sides equal होते हैं तो जिसके सभी sides equal होते हैं तो अगर मतलब यह भी 9 cm होगा यह भी 9 cm होगा और यह भी 9 cm होगा formula यहाँ भी same होगा perimeter equal to sum of all sides क्या आएगा 9 प्लस 9 प्लस 9 9 त्रीजा 27 cm थर्ड है आइसो सेल स्ट्रेंगल अब यह क्या होता है यह भी एक टाइप का triangle होता है इसमें क्या होते हैं कि इसके दू साइट इक्कोल होते हैं आइसो सेल स्ट्रेंगल में देखें यहाँ आप क्या रिखा होगा equal side is 8 cm तो हम लोग इसको equal लेते हैं 8 cm और इसको भी equal लेते हैं 8 cm और थर्ड साइट क्या है 6 cm का तो यह 6 cm इसकी perimeter क्या आएगी perimeter की बात करते हैं इसका perimeter क्या होगा 8 प्लस 8 प्लस 6 8 8 16 और 6 22 cm इसका perimeter होगा ठीक है आगे बारते हैं next question की तरफ question mark 7 आपको दिखेगा find the perimeter of triangle whose side measure एक triangle है उसके side बताने है ठीक है triangle दिख रहा है इसके side दिए हूँ है 10 cm 14 cm और 15 cm perimeter बताना है तो perimeter equal to sum of all sides sum of all sides क्या हैगा 10 प्लस 14 प्लस 15 add करेंगे तो 5 4 9 और 29 cm जो होगा इसका correct answer होगा next question मैं 8 की तरफ देख रहे हैं hexagon क्या है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा hexagon अब hexagon कैसा होता है hexagon मतलब six side होते हैं तो मैं कोशिद करता हूँ one two three four five six यह hexagon हो गया इसके side क्या है 8 cm के है 8 8 8 8 8 और 8 इसकी perimeter क्या होगी perimeter equal to sum of all side sum of all side sum of all side sum of all side क्या आएगा 8 plus 8 plus 8 plus 8 plus 8 और plus 8 एक दो तीन चार पांच चाह है hexagon है यानि 6 side होगे 8 चंग और 40 48 cm ठीक है 48 cm क्या होगा इसका 48 सेंटिमेटर या मीटर दिया हुआ थो मीटर यहां पर मीटर दिया हुआ तो इसलिए मीटर लिखे लिए थे कहा cœur यहाँ पर meter दिया हुआ है इसलिए आप लोग भी meter यूठ हो unit पर ध्यान देना है आप लोग को unit बहुत number काटता है अगर आप लोग question में unit नहीं लिक्ते हो तो आपके अगर दो number के question है तो आपको एक number मिलेंगे ठेक तो यूनिट पे ध्यान देना है यूनिट आपको लिखना ही लिखना है यूनिट के साथ ही एंसर बनाने होंगे अदर्वाइज आपके नमबर कट सकते हैं आएक कोशन वन 9 की तरफ बढ़ ला हैं लोग Find the side of square whose perimeter is 20 एक square का perimeter दिया हुआ है जिसके side बताने हैं एक square दिया हुआ है इसका perimeter 20 दिया हुआ है perimeter कितना दिया हुआ है 20 हम लोग माल लेते हैं इसका एक side जो है A है ये भी A होगा ये भी A होगा ये भी A होगा क्यों क्यों क्योंकि square के all sides क्या होते हैं equal होते हैं perimeter का formula क्या होगा sum of all side sum of all side कितने side है 4 side है तो chart हो यह लिखेगा 4 times यह लिखायाएगा add करेंगे 4 is equal to 20 4 से काटेंगे 4, 5 is the 20 क्या जाएगा 5 cm 5 meter या centimeter जो भी unit होगा यहाँ पर meter unit है इसलिए meter the perimeter of regular pentagon क्या pentagon pentagon कैसा आता है hexagon में कितना थे 6 थे pentagon में कितने होगे 5 होगे pentagon का perimeter दिया हुआ है कितना 100 cm perimeter कितना होगा 100 अब यहाँ पर regular word यूज़ किया है अगर यहाँ पर regular word यूज़ नहीं करेगा तब question लगाने में आपको दिक्कत आएगी actually question लगेगा ही नहीं ठीक है अगर regular दिया है regular मतलब क्या है इसके सभी sides क्या है equal है आप एक ही जगा कुछ भी ले सकते है x y z कुछ भी ले सकते है तो perimeter formula क्या होता है sum of all side equal to 100 cm कितने side है 5 side है तो 1 2 3 4 और 5 equal to 100 cm 5 equal to 100 cm a equal to क्या हो जाएगा 100 by 5 यानि 20 cm हमारा क्या होगा each side आएगा ठीक है आगे बड़ते हैं question बड़ हम लोग 10 की तरफ आ चुके हैं a piece of string is 30 meter long एक string है एक धागा है वो 30 cm long है what will be the length of each side उसके each side का length क्या होगा अगर उस string से उस धागे से हम लोग एक स्क्वाइर बनाए एक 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 स्क्वाइर बनाए या एक हेक्सागन बनाए तो आए यह कोशन बहुत अच्छा में अच्छे कोशनों में से एक है ठेक है यह एक स्क्वाइर बना रहा है यह लोग इस इस्क्वाइर का यह जो length of string है ना piece of string is 30 cm long यह जो string दिया हुआ है यह क्या काम करेगा यह काम करेगा as a perimeter क्या करेगा perimeter काम करेगा अब ही हमोंको ने perimeter से side निकालना सीखा था तो perimeter equal to sum of all side perimeter कितना है 30, side कितना है 4 side है a plus a plus a plus a 4a equal to 30, 4 से divide करेंगे 30 by 4 कितना है गा 7.5 cm जगर उसको square बना देंगे तो उसके एक side कितने cm के होंगे 7.5 cm के होंगे अगर इसको equilateral triangle बना दिया जाए तब क्या होगा equilateral triangle क्या होता है जिसके सभी side equal होते है यानि a a और a तो यहाँ पर फिर से formula यह तो same ही रहेगा यहाँ पर 30 equal to a plus a plus a 30 equal to 3 a, a equal to 30 by 3, 3 से 30 को divide करें क्या है गा 10 cm side कितना हो जाएगा 10 cm का हो जाएगा अगर इसी को हम लोग hexagon कर दें तो क्या होगा hexagon क्या होता है जिसमें 6 side होते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो इसके सारे side equal होते हैं इसके भी ठीक है अभी भी यह formula यह रहेगा parameter equal to sum of all side तो 30 equal to a plus a plus a plus a plus a तो 30 equal to 6 a और a equal to 30 by 6, 6, 5, 0, 30 a की value क्या आजाएगी? 5 cm आजाएगी a की value क्या आएगी? 5 cm आएगी यह question, यह a question में 3 question था इसलिए यह important question है ठीक है? तो इसको आप जरूर से ध्यान देना फिर यह 12 मामा पर हम लोगा आ चुके है 2 side of a triangle are 12 and 14 cm एक triangle था जिसके 2 sides कितने दिये हुए थे? 12 दिये हुए थे और 14 दिये हुए थे ठीक और perimeter 36 दिया हुआ था इसका perimeter कितना दिया हुआ है? 36 cm का दिया हुआ है 3rd side बताना है हम लोग 3rd side को x अपोस कर लेते हैं perimeter का formula क्या होता है? sum of all side sum of all side होता है इसके side क्या क्या है? 12 प्लस 14 प्लस x और perimeter की जगा 36 लिख देंगे add करते हैं 4, 2, 6 और 2 ठीक है? 26 प्लस x इक्वल टू 36 36 में से 26 माइनस करेंगे क्या आएगा? x आजाएगा इसको separate करेंगे तो 10 आएगा जो इसका 3rd side था वो कितने cm का होगा? 10 cm का होगा 10 cm इसका exact answer आएगा हम लोग 12 पे हैं अब 13 पे चलना है question में 13 आप लोग देखिए find the cost of fencing हमको fencing का cost बताना आप fencing क्या होता है अगर आपने किसी plot को देखा होगा या फिर गाओं की तरफ खेट को देखे होगे तो चारो बगल या तो boundary कर दी जाती है या फिर बांस से उसको घेर दिया जाता है या ताल लपेट दिया जाता है तो वो जो ताल लपेट ना बांस से घेर ना या boundary बनाना इस चीज़ को हम लोग fencing भी कहते है ठीक है इंगलिस के वर्ड में इसको fencing का जाता है fencing of square park कौनसा पार्क square park is 250 meter 250 meter का 20 रुपया के rate से बताना है find the cost of fencing of square park of side 250 meter एक square park है जिसके side कितने दिये हुए है 250 meter के दिये हुए है 250 meter दिये हुए है square है तो all side equal होता है square का क्या होता है all side equal होगा और हमको per meter का cost दिया हुआ है 20 रुपया per meter cost दिया हुआ तो पहले तो हमको perimeter निकालना होगा क्योंकि जो हम लोग boundary बनाएंगे कहां बनाते हैं perimeter बनाते हैं perimeter equal to sum of all side side कितना है 250 plus 250 plus 250 and 250 इसको add करें कितना हैगा 1000 आजाएगा 1000 meter आजाएगा cost of fencing of 1 meter equal to 20 rupees तो हमको कितना करना है cost of fencing 1000 meter 1000 meter क्या होगा 20 into 1000 तो क्या आजाएगा 20,000 rupee कितना 20,000 rupee उसका cost आएगा यहाँ पर जो मैंने line खीची है इसकी लिएगा आप लिखना है cost of fencing of 1000 meter ठीक है आएगे question of 14 तरफ चलते है question of 14 दिख रहा है find the cost of fencing of regular rectangular park एक rectangular park है उसको fencing करना है अब उसका क्या cost आएगा ठीक है मैं जैसे बता है fencing क्या होता है fencing होता है boundary बनाना ठीक तो यहाँ पर इसका जो कितना है 175 है और 125 है यह भी 175 होगा और यह भी 125 होगा और इसका दाम कितना है 12 रुपया पर मीटर पहले जो परिमीटर निकालना होगा perimeter equal to equal to sum of all side sum of all side होगा जिसके side कितना होगा 175 plus 175 plus 125 plus 125 इसको add करते हैं क्या होगा 500 ही होगा और 200 ही होगा 500 दो साले 400 500 और 1.500 तो साले 400 पांचो और 600 600 600 600 मीटर होगे अब हमको 1 मीटर का कोस्ट कितना हुआ है कोस्ट आप फेंसिंग 1 मीटर फिल्ड एस 20 रुपीज 12 रुपीज हमारे पास कितना मीटर फिल्ड है 600 मीटर फिल्ड का कोस्ट किया आएगा तो 12 इंटू 600 12 रुपीज 12 रुपीज कितना आएगा 72 700 700 700 200 रुपीज कितना आएगा 7200 रुपीज जो होगा वो हमारा एंसर होगा आए कोशन 15 पे चलते हैं 15 क्या लिखा हुआ है स्वीटी रन एराउंड इस्क्वाइर पार्क स्वीटी नाम की एक लर्की है जो स्क्वाइर पार्क में राउंड लगाती है जिसका साइट 75 मिटर है और बुल-बुल जो है वो रेक्टेंगुलर पार्क में राउंड लगाता है जिसका लेंज 60 है ब्रेथ 45 है who cover less distance कौन कम distance cover करता है कौन जल्दी जल्दी दोड लेता है ये एक rectangular है और ये square है तो दोनों के देखना है हमको perimeter निकालना होगा तो जो कि square वाले कितना था 75 था 75 75 75 और 75 इसका क्या हैगा 60 60 45 45 इसका perimeter निकालना है क्या हैगा 60 प्लस 45 प्लस 60 प्लस 45 45 प्लस 496 12 210 meter ठीक है कितना हैगा 210 210 meter आएगा इसका करेंगे तो क्या हैगा perimeter 75 75 प्लस 75 इन्फर इन्फर योर्द एंसर आप एंसर में क्या इन्फर करते हैं पहले तो लोगों perimeter निकालने देखते हैं क्या आता है आप लोगों फार्मला प्ता ही हो गया इतना question आप लोगों लगाया मैं डिरेक्ट लगाने कोशिश कर रहा हूँ perimeter एका perimeter क्या आएगा 25 प्लस 25 प्लस 25 प्लस 25 26 प्लस 10 प्लस 40 प्लस 10 प्लस 40 प्लस 10 चाले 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 असी भी 100 100 cm इसका भी आ गया और डी वाले का देखते हैं डी वाले क्या होगा perimeter 30 प्लस 30 प्लस 40 चाले चाले होगा 100 cm यह हैंसे का answer आ जाएगा तो अब इसमें क्या आपको द्युव्पा क्या आपको प्ल दिखाए दिया तो स्थेव डिखाए दिया अल्स प्लस 30 प्लस 40 पोल पिगर है सेंघ्री मिटर आगे बढ़ते हैं ने कुछर्ण है कुछ्छन पर 17 अब नीट बाइन नाइन स्क्वाइर पेविंग अवनीट ने क्या किया नाइन स्क्वाइर यहां पर देखे नाइन स्क्वाइर का एक वैस्लैब कर दा एक दो तीन चार पांच है साथ आट नो, each with side half meter, a का side क्या है, half meter है, he lay them in the form of square, और इसने क्या-क्या square में कर दिया, what is the perimeter of his arrangement, इसके arrangement का perimeter क्या होगा, ठीक है, तो हम लोग इसको a मान लेते हैं, a, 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 a a, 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 a तो 3.12 12A होगा कितना होगा 12A और कह रहा है एक side paving था वो half meter का है कितना है half meter का है 12 into half तो आएगा 6 meter कितना आ गया 6 meter पहले का आ गया और फिर दूसरा question इसी में उसने put किया she does not like to arrangement श्री नाम की एक लड़की थे उसको यह arrangement पसंद नहीं आया खुरापाती लड़की वो क्या कि she get him laying to the cross उसने cross में इसको अरेंज कर दिया what is the parameter of her arrangement उसके arrangement का क्या parameter होगा ठीक है अभी भी तो side a half meter का है इसको count कर लेटे तो a a यहां दो बार a होगा नीचे का इधर का a a a a a यहां भी दो बार होगा a a a a a यहां भी दो बार होगा a a a a a a मैं खुद अपने a में confused हूँ कितना a मैंने लिग दिया काउंट करते हैं कितना यह लिखा मैंने एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यारह बारह तेरह चौदर पंदरह सोलह सत्रह ठारह उन्निस आइधिक उन्निस मैंने लिखा है एक बीस होना चाहिए कहीं मैं यह देखिए यह एक छुट गया यह बीस है ठीक है यहां इसका पैरिमिटर क्या आएगा ट्वेंटी ए ट्वेंटी इंटू हाफ यानि टैन मीटर कितना होगा इसका एरेजमेंट में टैन मीटर होंगे फिर आगे बरते हैं कोशन वह सी क्या है विच है जग्रेटर पैरिमिटर तो स्री का जो पैरिमिटर था वो ग्रेटर होगा तो स्री फिगर टू एज या हैव है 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 ग्रेटर पैरिमिटर दी वाले में क्या है अवनित वंडर्ड अवनित क्या हुआ आश्चा चक्रित हो गया अवनित यह देखके आश्चा चक्रित है अगर ऐसा किया जाए तो पैरिमिटर बढ़ गया चैन्यू फाइंट अब दूंग दिस दपेविंग स्लैब मुस्ट अलोंग ड़कम्प्लीट एज दैट इस दे चैन नौट ब्रोकेन तो इसका एक में में बता रहा है यहां पर कुछ थोड़ा सा कन्फ्यूजिंग कर दिया है उसको मैं देख रहा हूं सोच रहा हूं समझ रहा हूं आप लोग भी साथ में सयोग करें अवनीथ वंडर्ड इप दे इस अवे अफ गेटिंग इवन ग्रेटर पैरिमिटर अवनीथ क्या हो गया वह आश्चा चकित हो गया यह देखके तो इसका क्या किया जाए इस कोश्चें को हम लोग पैंडिंग भी कर सकते हैं आए एक मिन्नाट पस इस कुछे को ऐसे छोड़ देते हैं इसका मैं नेक्स वाल वीडियो में इसके बारे में बता दूंगा इसके लिए इतना ही रखते हैं थैंक यू दोस्तों थैंक यू एवरिवन प्रीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जो करेगा थैंक यू